बस ये दो चीज़ें शहद के साथ इस तरीके से खाना शुरू कर दीजिए, इससे आपके शरीर के 90% जो टॉक्सिन्स हैं, जो विषाक्तता है, वो मात्र दो या तीन दिन में निकल जाएगी। इसके अलावा शरीर से 90% बीमारियां जड़ से भाग जाएंगी। आप सोचेंगे ऐसी कौन सी दो चीज़ें हैं जिन्हें शहद के साथ इस्तेमाल करने से हमारे शरीर को इतने लाभ मिलेंगे। चलिए डिटेल में आज की इस वीडियो में बताते हैं। अगर आज की ये जानकारी आपको पसंद आए तो मुझे अप्रिशिएट करने के लिए इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। हेलो एवरीवन, welcome back. मैं आपकी होस्ट एंड दोस्त मधु, एक सर्टिफाइड डाइटिशियन और एक नेचुरोपैथ। आज मैं बात कर रही हूँ शहद के साथ इस्तेमाल करने के बारे में ऐसी दो चीज़ें जिनको आप लेते तो हैं लेकिन सही तरीके से नहीं। अगर इनका तरीका आप मेरे बताए तरीके से शुरू कर दें, यानी कि इन्हें लेना शुरू कर दें, तो ये आपके शरीर को अद्भुत लाभ देती हैं। देखिए, हमारे शरीर में बीमारियां कब बनती हैं? जब हमारे पेट में या हमारे शरीर में कहीं भी टॉक्सिन्स इकट्ठे होते हैं, गंदगी इकट्ठी होती है, तभी तो बीमारी आती है। चाहे वो कोलेस्ट्रॉल का प्रॉब्लम हो, खून की खराबी हो, नसों का ब्लॉकेज हो, हार्ट ब्लॉकेज हो, या लीवर में कोई दिक्कत हो, या किडनी में दिक्कत हो, सब जगह प्रॉब्लम्स आती हैं शरीर से टॉक्सिन्स का बाहर ना निकलना। आज जो दो चीज़ें मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, ये आपके शरीर से इन्हीं टॉक्सिन्स को बाहर निकालने में मदद करेंगी। सबसे पहले काम आपने क्या करना है, आपको एकदम शुद्ध वाला शहद लेना है। ये कहाँ से लेना है ये आपको देखना है, लेकिन आपको शुद्ध शहद चाहिए क्योंकि मार्केट में जो शहद मिल रहा है आजकल उसमें ज़्यादातर जो है चीनी है और चीनी आपको फ़ायदा नहीं करेगी, शहद ही फ़ायदा करेगा। तो इसलिए अच्छी क्वालिटी का कहीं से भी आप शहद ले सकते हैं। इस शहद को आपने जो है दो चीज़ों के साथ लेना है। पहली जो चीज़ है वो है नीम। नीम जो है वो एंटी बैक्टीरियल है, एंटी इन्फ्लामेटरी है और साथ में आपके शरीर को डिटॉक्स करने के लिए एक ऐसा इंग्रेडिएंट है जो कि सबसे सस्ते में और बिना एक रुपया खर्चा किए आपको सब जगह मिल जाएगा, क्योंकि नीम का पेड़ घर के आसपास या कहीं ना कहीं सड़क पर आपको खड़ा हुआ ज़रूर मिल जाएगा। तो इसमें आपने क्या करना है, आठ से दस नीम के पत्ते लेने हैं। साथ में जो दूसरी चीज़ आपने इस्तेमाल करनी है वो है हल्दी। एंटी बैक्टीरियल होती है, एंटी इन्फ्लामेटरी होती है और हमें कैंसर से भी बचाती है। बेसिकली हमें हमारे शरीर में क्या क्या प्रॉब्लम्स होती हैं, टॉक्सिन्स इकट्ठे होना, कैंसर सेल्स का पनपना, या लीवर में इन्फेक्शन होना, किडनी में इन्फेक्शन होना, इन सारी चीज़ों को हल्दी जो है बहुत अच्छे से क्योर करती है। तो आपने क्या करना है, सबसे पहले एक चम्मच शहद लेना है, साथ में आठ से दस जो नीम के पत्ते लिए हैं इन्हें आपने खरड़ में डाल करके हल्का सा इनकी चटनी बना लेनी है। और इसी के अंदर आपने, अगर आपके पास कच्ची हल्दी है तो आधा इंच कच्ची हल्दी का टुकड़ा ऐड करना है जब पत्तों को रगड़ रहे होंगे उसी समय पर। नहीं है तो आप यहाँ पर एक चौथाई चम्मच या फिर चार चुटकी बड़ी चुटकी भर करके यहाँ पर हल्दी डाल दें। अब इसे अच्छे से आप चटनी सी बना लें खरल के अंदर और इसे शहद के साथ लीजिए सुबह खाली पेट। इतना करने मात्र से आपके शरीर के 90% टॉक्सिन्स जो है ना वो मात्र दो या तीन दिन में निकल जाते हैं। अगर आप इतना झंझट रोज रोज नहीं कर सकते हैं तो इसके लिए भी एक सिंपल फॉर्मूला है। आपको क्या करना है, आपने लगभग जो है दो कटोरी भर के, बड़ी कटोरी भर के नीम के पत्ते लेने हैं, अच्छे से धुलकर साफ कर लीजिएगा।
उसके बाद इन्हें मिक्सी के जार में डालें। साथ में यहाँ पर एक बड़ा चम्मच भर के आप जो है हल्दी डालें और इसको जो है आप जो है मिक्सी के जार में घुमा लीजिएगा। जब इसका पेस्ट बन जाएगा, इस पेस्ट को किसी मिट्टी के पॉट में ट्रांसफ़र कर लीजिए। मिट्टी का पॉट कोरा होना चाहिए, यानी कि मिट्टी का जो बर्तन आप लें वो पहले यूज़ ना किया गया हो। अब इसे हल्के हाथ से इसमें रब कीजिए, इसका जो एक्स्ट्रा रस है उसे मिट्टी सोख लेगी। उसके बाद छोटी-छोटी इसकी गोलियां बनाइए और इन गोलियों को आपने जो है धूप में सुखा लेना है। अब इसकी एक गोली पहले तो आप चबाकर पानी से खा लें, गुनगुने पानी से, या यूं ही खा लें, और उसके बाद एक चम्मच आप शहद ले लें, या फिर आप इस गोली को शहद के साथ भी चबाकर खा सकते हैं। इस तरीके से भी आप अपने शरीर के टॉक्सिन्स को बाहर कर सकते हैं और अपने जीवन को निरोगी रख सकते हैं। तो अब आप कहेंगे कितने दिन तक इसका इस्तेमाल कर सकते हैं? इसका इस्तेमाल कभी भी आप कर सकते हैं और कितने भी दिन के लिए, लेकिन मैं आपको बता दूं कोई भी चीज़ ऐसी नहीं होनी चाहिए जिसकी आदत हमारे शरीर को लग जाए। इसे आप महीने में पंद्रह दिन के लिए लें और पंद्रह दिन के लिए छोड़ दें। इस तरीके से अगर आप इसको लेते हैं, इससे आपके शरीर को बहुत बेनिफिट्स मिलते हैं। लेकिन अगर आप पंद्रह दिन के लिए भी नहीं ले पा रहे हैं तो कम से कम आप महीने में तीन से चार दिन के लिए तो इसे ज़रूर इस्तेमाल करें, ताकि शरीर के अंदर जो टॉक्सिन्स हैं उन्हें निकालने में इसे काफ़ी मदद मिले। इसके अलावा अपने शरीर को डिटॉक्स करने के लिए समय-समय पर कोई ना कोई green juice, ash gourd juice यानी कि पेठे का जूस, सफ़ेद पेठे का, इनमें से कुछ ना कुछ अपनी डाइट में इंक्लूड करते रहें ताकि आपके शरीर में टॉक्सिन्स इकट्ठे ना हो और आपको बीमारियां ना हो। अगर जानकारी अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर कीजिए सभी के साथ में। चलिए फिर मिलेंगे किसी नई जानकारी के साथ, तब तक अपना बेहद ख्याल रखिए और हंसते मुस्कुराते रहें। Stay healthy, stay happy, bye bye.